Hello friend, welcome to my channel. आपका मेरे ट्रेडिंग चैनल पर स्वागत है। यहाँ पे हम रेगुलर बेसिस एनालिसिस करते हैं और देखते हैं क्या सेंटीमेंट बन रहा है और कैसे उसमें ट्रेडिंग करते हैं। स्पेशली जो मेरा यहाँ पे फोकस रहता है, हम चार्ट से बातें करते हैं। इसमें मेरे चैनल का टैगलाइन भी यही है कि आपको चार्ट से बातें करना, उसकी इंडिकेशंस को देखना है। और जो हमने कल एनालिसिस किया था, आप गोल्ड की देख लें या फिर silvermicro की देख लें, सिल्वर की देख लें, मॉर्निंग की एनालिसिस के परफेक्टली बेस पे मार्केट ने इवनिंग में परफॉर्मेंस किया है। क्योंकि जनरली जो मैंने ऑलरेडी पोस्ट कर रखा है टाइम फ्रेम, किस टाइम फ्रेम में मार्केट परफॉर्म करता है, उसको अगर आप देखते हैं तो मार्केट आपके लिए सेकेंड हाफ में ज़्यादा अच्छे से परफॉर्म करता है। तो इस वजह से अगर आप मेरे चैनल पे अभी नए हैं और रेगुलर बेस से अपडेट चाह रहे हैं, मॉर्निंग इवनिंग किस तरह से हम ट्रेडिंग करते हैं, तो इन सब चीज़ों के लिए आपको एक प्लेटफॉर्म है जिसको आप यहाँ पे लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिए, जिससे आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन के साथ साथ अपडेट भी मिलती रहे। साथ ही फिर हम टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप मुझसे जुड़ सकते हैं, उसमें मैं अपने व्यूज़ को पोस्ट करता रहता हूँ। अब हम आ गए हैं फ्रेंड्स चार्ट पे। चार्ट पे अभी ये चार्ट आवरली टाइम फ्रेम का silvermicro का चार्ट है जिसपे हम ट्रेडिंग करते हैं। यहाँ से हमारा वी बिल्डिंग होता है, ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे हम जाकर ट्रेडिंग करते हैं। यहाँ मैंने आपके लिए कुछ रेंज दिया था कल के लिए, अगर आप देखते हैं तो जो हमारी एनालिसिस थी मार्केट एक रेंज में बना रखा था, और दोनों टाइम का अगर हम यहाँ पे देखते हैं कि मार्केट ने क्या किया है, जो हमारी रेंज थी ऊपर की तरफ 72,800 के ऊपर हम बाइंग साइड के लिए जाने वाले थे, 72,250 के नीचे हम सेल साइड के लिए जाने वाले थे, और ओवरऑल सेंटीमेंट हमारा नेगेटिव साइड के लिए बना हुआ था। सिमिलर पैटर्न यहाँ भी फॉलो हो रहा है। अब इसने ब्रेकडाउन किया तो उसके बाद में आप देखे होंगे ये ज़बरदस्त मूव होता है। ये मूव आपको रेगुलर वेशन नहीं मिलते हैं, लेकिन जब भी मिलते हैं बहुत अच्छे से मिलते हैं। और अभी इसका पैटर्न आप देख रहे हैं, ये देखिए कुछ you type का पैटर्न बना के इसने नीचे की तरफ क्रॉस किया है। अब यहाँ पे अगर हम इसको थोड़ा सा और नैरो करते हैं, छोटा करते हैं, तो यहाँ आपको कुछ और चीज़ें देखने को मिलेंगी। आप देख रहे हैं ये पूरा जून मंथ का जो इसकी क्लोजिंग थी उसके नीचे भी एक क्लोज कर दिया है। पहला हमारा target यहाँ पे जो बना हुआ था 71,500 का लेवल था, दूसरा target हमारा seventy two thou-, seventy one thousand का लेवल था, तीसरा target हमारा ट्रेंड लाइन के साथ साथ ये नीचे की जो सपोर्ट लाइन बनती हुई दिख रही है ये लाइन थी। तो ऐसे मूव के लिए आपको रेगुलर वे से देखना होगा और सीखना होगा कि मार्केट क्या सेंटीमेंट बन रहा है और कैसे इसमें ट्रेडिंग करने वाले हैं। अब यहाँ पे जहाँ पे मार्केट खड़ा हुआ फ्रेंड्स, यहाँ नीचे ट्रेंड लाइन का भी सपोर्ट है और ऊपर से मार्केट इतना ज़्यादा गिर भी चुका है। तो इतना ज़बरदस्त मूव होने के बाद आपको भी थोड़ा रेस्ट की ज़रूरत होती है। सिमिलर तरीके से चार्ट को भी यहाँ पे थोड़ा डिसाइड करने का मौका मिलता है। अगर ये थ्रोली डाउन साइड मूव करता हुआ आता है, इसका मतलब यहाँ से उतना ही तेज बाउंस बैक भी होता है। लेकिन अगर यहाँ पे थोड़ा टाइम बिताता है उसके बाद में ये ऊपर निकलने की कोशिश करता है तो वेल एंड गुड रहेगा। अभी मार्केट के लिए अगर आज ये 800 से लेके 70,800 से लेके 70,000 के आसपास तक का इसी बीच में अगर ये घूमता है, जनरली ये 200 से 300 पॉइंट में क्लोजिंग करता है, तो बहुत अच्छे मूव आपको फर्दर आगे की तरफ देखने को मिलेंगे। अगर ये क्लोजिंग इसकी डाउन साइड हो जाती है यहाँ से, तो इसका मतलब मार्केट ट्रेंड लाइन से नीचे निकल गया, तो फिर दोबारा आपको 1000 पॉइंट से ज़्यादा का मूव मिलने वाला है। जैसे मैं आपको रेगुलर विषय बता रहा था, मार्केट जिधर निकलेगा आपको हज़ार से 1500 पॉइंट मिलेगा, लेकिन हज़ार पंद्रह सौ नहीं, आपको 2000 पॉइंट का मूव मिला है। तो ऐसे मूव आपको मिलते रहते हैं, लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा सा वेट एंड वॉच करना होता है, साथ में अपने सेटअप पे बिलीव करना होता है। और फ्रेंड इसके बाद में हम एक स्टेप और अगर ऊपर चलते हैं, उसमें देखेंगे कि क्या सेंटीमेंट बनता हुआ दिख रहा है, तो हमारा फोर आवर सेटअप होता है, वहाँ से हमारा कंफर्मेशन हो जाता है। कंफर्मेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए अगर आप देखते हैं तो मार्केट अभी पाँच से नौ की कैंडल थे, उसके बाद में जो लास्ट फोर आवर थे उसमें पॉज कैंडल बनाया है। और साथ में इंपॉर्टेंट फैक्टर यहाँ पे फ्रेंड्स ये भी बना हुआ है, जो मैं आपको रेगुलर अपडेट कर रहा था जब हमने वीकली एनालिसिस किया था। ये लेवल थोड़ा इंपॉर्टेंट है, जो कि 70,300 से लेके 350 तक का लेवल है। वहाँ तो मार्केट आया, थोड़ा रिस्पेक्ट करके ऊपर निकल गया है। तो ये लेवल जब तक मार्केट नीचे क्रॉस नहीं करता, साथ में ट्रेंड लाइन का सपोर्ट भी है, तब तक मार्केट में बहुत ज़्यादा वीकनेस अभी फ़िलहाल नहीं दिखाई पड़ रही, थोड़ा सा इसमें पॉज लेना चाहिए। और साथ में हम बैक साइड अगर चलते हैं फोर आवर सेटअप में, ये जो यहाँ पे बना हुआ है अप्रैल के बाद में मार्च का लेवल है, मार्केट वहाँ पे आके खड़े होने की कोशिश कर रहा है। तो मार्च के लेवल पे अगर आ रहा है, इसका मतलब है कहीं ना कहीं थोड़ी वीकनेस रेडी है, जो मैं ऑलरेडी आपको बता रहा था। ये लेवल इंपॉर्टेंट है। अगर मार्केट 70,000 के नीचे जाने की कोशिश करता तो वो 69,830 से लेके 69,600 तक का लेवल ये बहुत ही क्रूशियल और इम्पोर्टेंट है, तो ये हमें देखना होगा। फिलहाल आज के लिए मार्केट इतना trending डाउन साइड अभी नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब भी इतना बड़ा मूव होता है उसके बाद में थोड़ा पॉज बनता है। अब इसके बाद में फ्रेंड्स एक स्टेप हम और चलते हैं, जो कि हमारा होता है कि फोर आवर सेटअप के बाद में daily time frame. Daily time frame में जो हमारी प्राइस एक्शन बनता हुआ दिख रहा था, अगर उस प्राइस एक्शन को आप देखते हैं तो मैंने आपको बोला था कि मार्केट के लिए अभी जब तक इस कैंडल का हाई और लो क्रॉस नहीं करता तब उसमें बहुत ज़्यादा ट्रेंड का एक्सपेक्टेशन नहीं होगा, क्योंकि ये ऊपर जाने की कोशिश कर रहा था और ऊपर ये क्रॉस नहीं कर पा रहा था। साथ में आपने अगर ये देखा होगा कि इसका ट्रेंड लाइन चलती आ रही थी, डाउन साइड के लिए ही कंटिन्यू थी। तो ये सारे फैक्टर्स जब एक साथ मिलते हैं, वहाँ आपका ट्रस्ट, बिलीव और साथ में थोड़ा सा कॉन्फिडेंस, ये तीनों जब मैच हो जाता है फिर आपको वहाँ पे प्रॉफिट में कन्वर्ट करने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है। और यहाँ आपको जो हमारी एनालिसिस रहते हैं, रेंज बाउंड ट्रेडिंग, डाउन साइड का चैनल, दूसरा प्राइस एक्शन बेस्ड ट्रेडिंग, तीनों फैक्टर्स यहाँ एक साथ मैच किए और उसके कारण कुछ भी रहा हो, ग्लोबल रहा हो या फिर इंडियन मार्केट का रहा हो, उससे हमें उतना मैटर नहीं था, लेकिन अल्टीमेटली हमने प्रॉफिट को कन्वर्ट किया, ये हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है।
तो ये इसके लिए आपको थोड़ा सा अभी फर्दर मूव के लिए यहाँ से देखना होगा, क्योंकि यहाँ से छोटी कैंडल अगर बनती है तो इसका मतलब फॉलो अप आता है। इसका मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, अगर इस, इसको आप देखेंगे तो हम थोड़ा बैक साइड में चलते हैं, फिर वहाँ से हमें देखने को मिलेगा। जब भी बड़े मूव हुए हैं तो मार्केट ने कुछ छोटे कैंडल्स भी बनाए हैं। आप देख सकते हैं बड़ा मूव हुआ था, छोटी कैंडल बनाया, रेजिस्टेंस में जाके मूव होता हुआ आया, दो तीन दिन छोटी कैंडल्स बनी। ये लगातार पैटर्न होता है, मार्केट अपने पैटर्न को बड़े मूव के बाद में छोटी कैंडल्स, ये लगातार पैटर्न को अपने फॉलो करता है। अगर मार्केट डाउन साइड में जाता है तो आपको रैली थोड़ी डाउन साइड के लिए दो तीन सौ पॉइंट की मिल सकती है। अगर ऊपर की तरफ मार्केट निकलता है तो आपको डेफिनेटली यहाँ पे छोटी क्वांटिटी के साथ में या फिर ट्रेड ना करेंगे तो बेटर रहेगा, क्योंकि आपको अगर मार्केट में बने हुए हैं तो ट्रेड आपको मिलता रहता है। हज़ार से दो हज़ार पॉइंट का ऐसा मूव मार्केट करता रहता है। सिल्वर बहुत ही अच्छा वॉलेटाइल मार्केट है, यहाँ आपको बस आपको सीखना होगा, कैप्चर करना होगा कहाँ पे किस मूवमेंट को हमें पकड़ना है। तो फ्रेंड्स ये हमारी हमारी आज की एनालिसिस है। देखते हैं मार्केट या तो पॉज करेंगे या तो फिर 400 से 500 पॉइंट में इसकी क्लोजिंग होनी चाहिए। ओवरऑल मार्केट भी थोड़ा सा पॉज लेता है तो वेल एंड गुड रहेगा। थैंक यू फ्रेंड्स, नए हैं तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। Thank you.